Hello friend, आज बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा कुरकुरा मज़ेदार नाश्ता, जो कि एकदम नया, एकदम डिफरेंट तरीके से इस नाश्ते को बनाकर तैयार करने वाले हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी को बनाने के लिए इधर हमने दो कच्चे आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के, इनको धुल लिया था, क्लीन करके लेना है। उसके बाद दोनों आलूओं को अच्छे से छील लेना है। इधर हमने दोनों आलूओं को अच्छे से छील के रख लिया है। उसके बाद हमें इसके पीसेस कट करने हैं। बड़ा सा चाकू लेना है इस तरीके से, आप देख सकते हो जैसे चिप्स वगैरह हम काटते हैं उस तरीके से इसके पतले पतले हमें पीस कट करने हैं। वीडियो में आप देख सकते हो इस तरीके से आपको भी सारे पीस कट करके रख लेने हैं। इधर हमने दोनों आलूओं को कट करके रख लिया है एक प्लेट में। उसके बाद लेंगे बाउल में पानी, पानी में आलूओं को डाल देना है। दो से तीन बार अच्छे से पानी में हमें क्लीन कर लेना है, जो स्टार्च वगैरह होगा वो निकल जाएगा और आलू भी अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। इधर हमने आलूओं को क्लीन कर लिया है, आप देख सकते हो, और पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए आलू में, आप देख सकते हो सुखा के लेना है। उसके बाद पैन लेना है, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ऑयल को गर्म कर लेना है। ऑयल गर्म होने के बाद उसके बाद पूरे पैन में अच्छे से इनको फैला देना है ऑयल को। उसके बाद एक एक पीस इस तरीके से लेना है और पैन में इस तरीके से सेट करते हुए रखते जाना है। आप वीडियो में देख सकते हो इस तरीके से आपको सेट करके रख देना है। उसके बाद जो बचे हुए हैं उनको ऊपर साइड रख देना है, इसके थोड़े थोड़े ऊपर रख देना है। उसके बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसके ऊपर से और रेड चिली पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा हल्का सा इसके ऊपर से, और गैस को रखेंगे मीडियम फ्लेम पे और इसे अच्छे से पकने देना है। उसके थोड़ी देर के बाद हमें इनको उलट पलट करके दूसरी तरफ भी आलूओं को पका लेना है। एक साइड तो पक चुके हैं, दूसरी तरफ भी हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पकने देना है। अभी इनको हमें इसी तरीके से गैस पे छोड़ देना है, गैस को मीडियम फ्लेम पे करके। तब तक आगे की तैयारी करते हैं। इधर हमने एक बाउल ले लिया है, इसमें डालेंगे एक कटोरी भरकर थोड़ी सी मैदा और उसके बाद डालेंगे ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डाल देंगे। इसमें आलू में डाला तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ी सी ग्रीन चिल्ली, दो से तीन बारीक कटी हुई इसमें। उसके बाद डालेंगे एक मीडियम साइज का प्याज बारीक कटा हुआ। उसके बाद डालेंगे एक शिमला मिर्च, इसको हमने बारीक बारीक कट कर लिया था, आप देख सकते हो बारीक कट करना है, उसके बाद ही लेना है। उसके बाद लेंगे एक टमाटर, इसको भी हमने बारीक बारीक कट कर लिया था, टमाटर को भी इसमें डाल देंगे और सारी चीज़ों को ना अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। इसकी जगह पे आप अरारोट ले सकते हो, कॉर्नफ्लोर ले सकते हो, मैदा की जगह पे गेहूं का आटा भी यूज कर सकते हो। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, इसका हमें घोल बनाकर रेडी करना है, पतला सा, ना ज़्यादा गाढ़ा रखना ना ज़्यादा पतला, और कंटिन्यू मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स वगैरह बिल्कुल भी नहीं पड़ने चाहिए। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो इस तरीके की आपको रखनी है। बैटर बनकर परफेक्ट रेडी हो चुका है, इसीलिए चलते हैं गैस की तरफ।
इधर हमने आलूओं को फिर से थोड़ा सा उलट पलट करके सेक लेंगे, थोड़ा सा इनको पलट देना है, उसको अच्छे से सेट कर देना है पैन में, आप देख सकते हो। उसके ऊपर से जो हमने बैटर बनाया था इसको डाल देना है। सारे आलू ना अंदर अच्छे छिप जाने चाहिए, इसके ऊपर से कवर कर देना है बैटर से। इस तरीके से बैटर डालिएगा ताकि अच्छे से कवर हो जाए। उसके बाद चम्मच से आप सेट कर सकते हो बैटर को, अगर थोड़ा कहीं पे ज़्यादा थोड़ा कम गिरा है तो। उसके बाद डालेंगे इसके ऊपर से थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। इससे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद हमें लिड लगा के इसको ढक देना है। एक से डेढ़ मिनट के लिए गैस को मीडियम फ्लेम पे करके अच्छे से पकने देना है। एक से डेढ़ मिनट होने के बाद नाश्ता को चेक कर लेंगे। हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है, आप देख सकते हो। लिड को हटा देना है। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है, ऊपर साइड भी आ गया है। उसके ऊपर से थोड़ा सा हल्का हल्का हमें ऑयल लगा देना है इसके ऊपर से। उसके बाद इनको पलट देना है नाश्ते को। इसी तरीके से प्लेट इस तरीके से लगाएंगे, बड़ा है नाश्ता तो इस तरीके से आप पलट सकते हो। उसके बाद पैन में हमें दोबारा से दूसरी तरफ भी सेकना है तो इस तरीके से डाल देना है। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है नाश्ते में। फिर दूसरी तरफ भी आपको दिखा देते हैं, दूसरी तरफ भी सिक्का रेडी हो चुका है नाश्ता। और अभी इसे हम निकाल लेते हैं बाहर। आप पनीर डाल सकते हो, बटर ग्रेट करके डाल सकते हो, फ्रेश हरा धनिया इसको गार्निश करने के लिए। बहुत ही प्यारा सा है, बहुत ही झटपट से ये नाश्ता बन जाता है, एकदम पिज़्ज़ा की तरह। बच्चों को आप ज़रूर बना के खिलाइएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।